दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Bangladesh और Netherlands के final playing 11, pitch report, players update, player matchups, player team prediction और Fantasy Team के बारे में। और साथ ही इस वीडियो में मैं आपके लिए सरप्राइज लेकर आया हूं। आपको मिलेगी एक एक्स्ट्रा स्पेशल टीम, जैसे आपके जीतने के चांसेस मल्टीप्लाई हो जाएंगे। जी हाँ, आपको मिलेगी सौरभ गांगुली की बनाई हुई स्पेशल टीम। बस वीडियो को देखते रहो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि हम आपको डेली क्रिकेट न्यूज, फैक्ट्स और अपडेट्स देने वाले हैं। Bangladesh और Netherlands की मैच 28 अक्टूबर को दोपहर 2 बजे ईडन गार्डन कोलकाता में खेला जाने वाला है। अब बात करते हैं वेन्यू के बारे में। कोलकाता में सबसे बड़ी बाउंड्री 68 मीटर की है और सबसे छोटी बाउंड्री 57 मीटर की है। pitch report की बात करें तो इस स्टेडियम का पिच एक अच्छा बैटिंग पिच माना जाता है। इस स्टेडियम में मैच आगे बढ़ने के साथ ही स्पिनर्स को मदद मिलने लगती है। एक अच्छे बैटिंग पिच होने के साथ साथ स्पिनर्स को भी यहाँ मदद मिलती है। इस स्टेडियम में तेज गेंदबाज को कोई खास मदद नहीं मिलती। ईडन गार्डन में टॉस हमेशा महत्वपूर्ण रहा है, क्योंकि दूसरी पारी में ओस गेंदबाजों को काफी परेशान करती है, जिस कारण से टीम यहाँ पर टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करना करती है। इस ग्राउंड का फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर दो सौ सड़सठ रन का है, सेकंड इनिंग एवरेज स्कोर 202 रन का है। हाईएस्ट टोटल की बात करें तो इंडिया ने 404 रन बनाए थे 5 विकेट के नुकसान पे 50 ओवर्स में, और लोएस्ट टोटल की बात करें तो आयरलैंड ने 141 रन बनाए थे 10 विकेट के नुकसान पे। इस ग्राउंड पे पहले बैटिंग करने वाली टीम 11 मैचों में 67% मैच जीती है, बैटिंग करने वाली टीम 25% जीती है। साथ ही इस ग्राउंड पे लास्ट कुछ मैचेस में पेसर्स ने 92 विकेट्स लिए हैं, स्पिनर्स ने 49 विकेट्स लिए हैं। चलिए अब बात करते हैं कि सौरभ गांगुली की स्पेशल टीम आपको कैसे मिलेगी। 28 अक्टूबर को वर्ल्ड कप का मैच Netherlands vs Bangladesh के बीच। मैच से पहले डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड करो My11Circle ऐप और टीम बनाओ। दादा की स्पेशल टीम पाने के लिए पहले मैच पे क्लिक करो और फिर एक्सपर्ट टीम सेक्शन पे जाओ। वहां आपको गांगुली की एक्सपर्ट टीम मिल जाएगी, जिससे यूज करके आप अपनी टीम बना सकते हो और अपने जीतने के चांसेस को मल्टीप्लाई कर सकते हो। ये टीम आपको कहीं और नहीं मिलेगी, सिर्फ My11Circle पे ही मिलेगी। टूर्नामेंट के हर मैच में मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करो और जीतो daily new prizes like Audi car, SUV car, 500 gram gold, London की ट्रिप, बिग कैश प्राइज। मतलब आपको मिलेगा हर दिन नया और हर दिन बड़े प्राइजेस जीतने का मौका। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड करो और यूज करो मेरा कूपन कोड MECNEW। तो deposit करते ही मिलेगा 20% का एक्स्ट्रा कैश और साथ ही मिलेगा 1500 का बोनस कैश। अब बात करते हैं टीम्स के प्लेइंग 11 के बारे में। अब बात करेंगे Bangladesh की। तंजीन हसन, लिटन दास, मेहंदी हसन मिराज, नजमुल हसन शांतो, साकिब अल हसन, मुशफिकुर रहीम, महमदुल्लाह, नजूम अहमद, मुस्तफिजुर रहमान, हसन महमूद और शोरफुल इस्लाम। इस टीम में तंजीन हसन और लिटन दास ये दोनों Bangladesh के लिए ओपनिंग करेंगे। बाद में ये 3 नंबर पे मेहंदी हसन मिराज और नजमुल हसन शांतो, साकिब अल हसन टीम में फिनिशर का रोल निभाएंगे। बात करें Netherlands की, Vikramjit Singh, Max O'Dowd, Colin Ackermann, Teja Nidamanuru, Bas de Leede, Scott Edwards, S Engelbrecht, Logan van Beek, Paul van Meekeren, Aryan Dutt, Roelof van der Merwe. इस टीम में विक्रमजीत सिंह, मैक्स ओडॉड ये दोनों Netherlands के लिए ओपनिंग करेंगे। बाद में 3 नंबर पे कोलिन एक्करमैन और तेजा नेमडेमरू स्कॉट एडवर्ड्स टीम में फिनिशर का रोल निभाएंगे। ये प्रोबेबली प्लेइंग 11 है, इसमें कुछ भी बदलाव होते हैं तो इसकी अपडेट आपको हमारे Telegram Channel पे मिल जाएगी। हमारे चैनल के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो जल्द से हमारे चैनल को ज्वाइन करें। और बात करते हैं टीम्स के हेड टू हेड comparison के बारे में। तो लास्ट टू मैचेस में Bangladesh ने एक मुकाबले जीते हैं और Netherlands ने एक मुकाबले जीते हैं। अब बात करते हैं दोनों टीम्स के फॉर्म की। Netherlands ने पांच मैचेस में एक मैच जीते हैं और Bangladesh ने लास्ट फाइव मैचेस में से एक मैच जीते हैं। अब बात करते हैं दोनों टीम्स के हेड टू हेड मैचेस के बारे में। First inning Netherlands, Ryan ten Doeschate इकहत्तर बॉल में तिरपन रन और टॉम कूपर ने इकतालीस बॉल में उनतीस रन बनाए थे। Bangladesh अब्दुल रज्जाक ने दस ओवर्स में उनतीस रन देकर तीन विकेट और शाकिब अल हसन ने आठ ओवर्स में अड़तीस रन देकर एक विकेट लिया था। Second inning Bangladesh batting, Imrul Kayes ने एक सौ तेरह बॉल में तिहत्तर रन और एस नसीफ ने साठ बॉल में सैंतीस रन बनाए थे। Netherlands बॉलिंग, टॉम कूपर ने सात दशमलव दो ओवर्स में तैंतीस रन देकर दो विकेट्स और एम बुखारी ने छह ओवर्स में चौदह रन देकर एक विकेट लिया था। अब बात करते हैं इस वेन्यू के बारे में। आ, इंडिया वर्सेस श्रीलंका, इस मैच में श्रीलंका ने पहले बैटिंग की, दो सौ पंद्रह रन बनाए और दस विकेट्स गंवाए। इंडिया ने टोटल का पीछा किया, दो सौ उन्नीस रन बनाए और छह विकेट खोकर इस मैच को जीत लिया। इस मैच में स्पिनर्स ने पांच विकेट्स लिए थे, फास्ट बॉलर्स ने दस विकेट्स लिए थे। ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया, इस मैच में इंडिया ने पहले बैटिंग की, दो सौ बावन रन बनाए और दस विकेट्स गंवाए। ऑस्ट्रेलिया ने इस टोटल का पीछा किया और दो सौ दो रन बनाकर दस विकेट खोकर इस मैच को हार गई। इस मैच में स्पिनर्स ने तीन विकेट्स लिए थे, फास्ट बॉलर्स ने बारह विकेट्स लिए थे। इंडिया वर्सेस श्रीलंका, इस मैच में इंडिया ने पहले बैटिंग की, चार सौ चार रन बनाए पांच विकेट के नुकसान पे। श्रीलंका ने इस टोटल का पीछा किया, दो सौ इक्यावन रन बनाए दस विकेट खोकर और स्पिनर्स ने दो विकेट्स लिए थे और फास्ट बॉलर्स ने बारह विकेट्स लिए थे। इंग्लैंड वर्सेस इंडिया, इस मैच में इंग्लैंड ने पहले बैटिंग की, तीन सौ इक्कीस रन बनाए पचास ओवर्स में और आठ विकेट गंवाए। इंडिया ने इसका पीछा किया और तीन सौ सोलह रन बनाए नौ विकेट खोकर। इस मैच में स्पिनर्स ने दो विकेट्स लिए और फास्ट बॉलर्स ने तेरह विकेट्स लिए थे। पाकिस्तान वर्सेस इंडिया, इस मैच में पाकिस्तान ने पहले बैटिंग की, दो सौ पचास रन बनाए, दस विकेट्स गंवाए। इंडिया ने टोटल का पीछा किया, एक सौ पैंसठ रन ही बना पाई और इस मैच में स्पिनर्स ने लिए थे दस विकेट और फास्ट बॉलर्स ने नौ विकेट्स लिए थे। अब बात करते हैं सभी प्लेयर के स्टैट्स के बारे में। Bangladesh Liton Das twenty two sixty six zero seventy six five, head to head not played. Tanzid Hasan twelve fifty one sixteen one five, head to head not played. Mehidy Hasan Miraz eleven plus one wicket, three plus two wicket, thirty plus zero wicket, eight plus zero wicket, fifty seven plus three wicket, head to head not played. Najmul Hossain Shanto zero wicket, eight wicket, seven wicket, zero wicket, fifty nine, head to head matches not played. Shakib Al Hasan one plus one wicket, forty plus one wicket, one plus one wicket, fourteen plus three wicket, eighty plus one wicket, head to head matches two run sixteen, average eight wickets three. Mahmudullah one hundred eleven forty six forty one, do not bat twenty one, head to head matches two run twenty eight, average twenty eight. Mushfiqur Rahim eight thirty eight sixty six fifty one two, Head to head matches 2 run 11, average 11। Nasum Ahmed 0 wicket 0 wicket 1 wicket 1 wicket 2 wicket, head to head matches not played. Hasan Mahmud 2 wicket 1 wicket 0 wicket 1 wicket 3 wicket, head to head matches not played. Mustafizur Rahman 0 wicket 0 wicket 1 wicket 0 wicket 1 wicket, head to head matches not played. Shoriful Islam 1 wicket 0 wicket 0 wicket 3 wicket, head to head matches not played. Netherlands Vikramjit Singh 25 4 2 12 52 not played. Max O'Dowd 6 16 18 16 5 not played. Colin Ackermann 10 plus 0 wicket 29 plus 1 wicket 12 plus 1 wicket 69 plus 0 wicket 72 plus 2 wicket, head to head matches not played. Teja Nidamanuru 14 9 20 21 5, head to head matches not played. Bas de Leede 4 plus 2 wicket 6 plus 0 wicket 2 plus 2 wicket 18 plus 1 wicket 67 plus 4 wicket, head to head matches not played. Stock Edwards 12 16 78 30 0, head to head not played. S Engelbrecht 11 70 19 29, head to head not played. Logan van Beek 4 wicket 59 plus 0 wicket 3 wicket 1 wicket 2 wicket, head to head not played. Paul van Meekeren 0 wicket 1 wicket 2 wicket 2 wicket 1 wicket, head to head not played. Aryan Dutt 1 wicket 3 wicket 0 wicket 2 wicket 1 wicket, head to head not played. Rav van der Merwe 0 wicket 0 wicket 2 wicket 2 wicket 0 wicket, head to head matches not played. अब बात करते हैं फैंटेसी टीम के बारे में। दोस्तों सबसे पहले देखते हैं key players, trump card, possible captain, vice captain. Key players इस मैच में की प्लेयर्स बैटिंग में Bas de Leede, Shakib Al Hasan, Liton Das, Shoriful Islam, Logan van Beek, Mehidy Hasan Miraz और कॉलिन एक्करमैन। लिटन दास की बात करें तो ये आपको बैटिंग में अच्छे पॉइंट दे सकते हैं और ये अच्छे रन बनाकर दे सकते हैं टीम को, और ये पिच बल्लेबाजी को भी सपोर्ट करती है, तो ये कंडीशन में अच्छा कर सकते हैं। ये बढ़िया प्लेयर है और इस मैच में अच्छी पारी की उम्मीद इनसे हम कर सकते हैं। कॉलिन एक्करमैन, इन्होंने पिछले कुछ मैचेस में अच्छे रन बनाए हैं, काफ़ी अच्छे फॉर्म में और यहाँ पे अच्छा कर सकते हैं, अच्छा खासा विकेट निकाल सकते हैं। बैस the लीडे स्पीच पर अच्छा विकेट कर सकते हैं और ऑलराउंडर हैं, अच्छे खासे रन स्कोर भी कर रहे हैं लगातार और परफॉर्म भी अच्छा कर रहे हैं, एक अच्छे पिक हो सकते हैं बल्लेबाजी के लिए। और मेहंदी हसन मिराज मिडिल ऑर्डर में बैटिंग कर रहे हैं और टूर्नामेंट की शुरुआत से ये मैच अच्छे खेल रहे हैं, अच्छे रन स्कोर किया है, काफ़ी कंसिस्टेंट खिलाड़ी हैं और अपनी टीम के लिए अच्छे रन स्कोर कर सकते हैं, एक जिम्मेदार पारी खेल सकते हैं और विकेट भी निकाल सकते हैं। लोगन वैन बीक अच्छी बॉलिंग करते हैं और जब अधिकतम समय आपको विकेट निकाल कर देते हैं और पर यहाँ पेसर को सपोर्ट करती है पिच, तो अच्छे खासे परेशानी का सबब बन सकते हैं। साकिब अल हसन अपनी टीम में बढ़िया खिलाड़ी हैं और काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, ठीक ठाक फॉर्म में भी है और अच्छा कर सकते हैं और इस मैच में अच्छा कर सकते हैं क्योंकि ये बैटिंग पिच है, गेंदबाजी भी कर सकते हैं। शरीफुल इस्लाम ये डेथ में गेंदबाजी करेंगे, वहाँ विकेट मिलने के चांसेस ज़्यादा है। इनकी टीम पहले पारी में गेंदबाजी करे तो डेथ में गेंदबाजी कर सकते हैं और आपको यहाँ विकेट निकाल कर दे सकते हैं और आप टीम के कप्तान हैं तो अच्छा ही कर सकते हैं। ये सभी प्लेयर अच्छे फॉर्म में है, कुछ ना कुछ पॉइंट जरूर देंगे। ट्रम्प कार्ड इस मैच में नजूम अहमद, विक्रमजीत सिंह, पॉल वैन मिकरन। सबसे पहले बात करें नजूम अहमद की, इन लोगों को इतना लोग ट्राई नहीं करेंगे, इनकी टीम पहले गेंदबाजी करेगी तो ये गेंदबाजी करेंगे और वहाँ अच्छे परफॉर्म करने की उम्मीद है। विक्रमजीत सिंह कुछ मैच में भले स्कोर किया हो लेकिन लोग इनको फिर भी इग्नोर करेंगे क्योंकि अच्छे खिलाड़ी खेल रहे हैं और आपको अच्छी ट्रम्प पिक के रूप में ये मिल सकते हैं। पॉल वैन मिकरन अच्छे गेंदबाजी करते हैं, शुरू में गेंदबाजी करेंगे और ये तीन खिलाड़ी ट्रम्प पिक हो सकते हैं। इनकी सिलेक्शन कम है लेकिन ये कभी भी अच्छे खासे पॉइंट्स हमें दे सकते हैं। इनमें कुछ प्लेयर्स को हम अपने टीम में ज़रूर रखें। अब देखते हैं possible captain, vice captain Bas de Leede, Shakib Al Hasan, Colin Ackermann, ये तीन कप्तान उप कप्तान के लिए अच्छे विकल्प हैं। कॉलिन एक्करमैन टॉप के बल्लेबाज हैं और रन स्कोर करने के चांसेस ज़्यादा हैं और ये अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। पिछले कुछ मैचेस में अच्छे रन स्कोर किए हैं और सात ओवर तक बॉलिंग भी करते हैं। साकिब अल हसन एक अच्छे बैट्समैन हैं और विकेट पे अच्छी बॉलिंग के साथ विकेट भी लेते हैं और रिकॉर्ड भी इनका काफ़ी अच्छा है इस ग्राउंड पे। बेस्ट the लीडे पिछले कुछ मैचेस में रन बनाकर दे रहे हैं टीम को और गेंदबाजी में लगभग हर एक मैच में विकेट लेकर दे रहे हैं। तो ये डेथ में गेंदबाजी जब करते हैं तो विकेट निकालते हैं। अब बात करते हैं हमारी फैंटेसी टीम विकेट कीपर। दोस्तों विकेट कीपिंग में हम सेलेक्ट करेंगे लिटन दास। ये प्लेयर हर मैच में अच्छे खासे पॉइंट्स देते हैं, काफ़ी अच्छे फॉर्म में है। ये पिछले कुछ मैचेस में पॉइंट अच्छे दे रहे हैं। हमारे पास चार विकल्प हैं तो उन लोगों से ये अच्छी विकल्प के रूप में लिटन दास है। और बैट्समैन बैटिंग में नजमुल हुसैन शांतो, विक्रमजीत सिंह, महमदुल्लाह, ये तीन खिलाड़ी हैं बैटिंग सेक्शन में। और सबसे पहले बात करें नजमुल हुसैन शांतो की, काफ़ी अच्छे टैलेंटेड बल्लेबाज हैं। ये कंसिस्टेंट खिलाड़ी हैं जो आपको लगभग मैक्सिमम रन में मैच में रन स्कोर करके देंगे। थोड़े फॉर्म से स्ट्रगल कर रहे हैं बट अच्छा कर सकते हैं। महमदुल्लाह ये आपको बैटिंग से योगदान कर सकते हैं। इन्होंने पिछले मैचेस में अच्छा प्रदर्शन किया है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ जो मैच खेला था उसमें हंड्रेड रन स्कोर किया था। जब हम Bangladesh के फर्स्ट बैटिंग को देखेंगे तो उसमें बेहतर तरीके से ये बैटिंग कर सकते हैं। विक्रम सिंह काफ़ी शानदार बल्लेबाज हैं Netherlands की तरफ से, उन्होंने प्रूव भी किया है और इस विकेट पे अच्छा कर सकते हैं। Allrounder Shakib Al Hasan, Bas de Leede, Colin Ackermann और मेहदी हसन मिराज। बैस the लीडे काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर हैं, अधिकतम समय आपको विकेट निकाल कर देंगे, मैक्सिमम टाइम विकेट निकाल कर दे रहे हैं और रन स्कोर भी करते हैं। ऑलराउंड सेक्शन में सबसे बढ़िया पिक हो सकते हैं। कॉलिन एक्करमैन और मेहदी हसन मिराज इस पिच पे अच्छा कर सकते हैं। दोनों डिपार्टमेंट में बेहतर पॉइंट इन्होंने अर्जित किया है पिछले कुछ मैचेस में। और मेहदी हसन मिराज की बात करें तो अच्छा विकेट लिया है और काफ़ी टैलेंटेड ऑलराउंडर हैं। साकिब अल हसन भी काफ़ी अच्छे बल्लेबाज हैं, मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं और वहीं गेंदबाजी भी करने आते हैं और वहाँ विकेट निकाल रहे हैं और धीरे धीरे फॉर्म में भी आ रहे हैं। बॉलर की बात करें तो सरफुल इस्लाम, मुस्तफिजुर रहमान ये हैं और लॉगन बिग बीक, ये तीनों गेंदबाज हमें बॉलिंग सेक्शन में मिलेंगे, अच्छे ओवर कराते हुए दिख सकते हैं। सरफुल इस्लाम काफ़ी अच्छे गेंदबाज हैं, कई पारी में महत्वपूर्ण हो सकते हैं और इनको अभी आ, अच्छी विकेट्स भी मिल रही है। पावर प्ले में भी ये गेंदबाजी करते हैं और डेथ में भी। लॉगन बैन भी अच्छे गेंदबाज हैं, शुरू में गेंदबाजी करते हैं और वहाँ अच्छा परफॉर्म करने की उम्मीद इनसे हम लगा सकते हैं और अच्छा खासा प्रदर्शन इन्होंने किया है। कैप्टन वाइस कैप्टन, फिलहाल कैप्टन के लिए चूज करेंगे बैस द लीजिए, वाइस कैप्टन के लिए चूज करेंगे साकिब अल हसन। दोस्तों हम इनमें चेंजेस तो करने वाले हैं, तो चेंजेस देखने के लिए आपको Telegram Channel को ज्वाइन करना चाहिए। हमने वीडियो की डिस्क्रिप्शन वहाँ दे रखी है। अब बात करते हैं मैच विनर के बारे में। नीदरलैंड्स के जीतने के परसेंटेज फोर्टी परसेंट है और Bangladesh के जीतने के परसेंटेज सिक्सटी परसेंट है। हमारे हिसाब से मैच में Bangladesh जीत जाएगी, तो आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीतेगी, Netherlands या Bangladesh? कमेंट करके बताइए। और दोस्तों हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमें जरूर फॉलो कीजिए लेटेस्ट अपडेट के लिए, क्योंकि हम वहाँ जो भी अपडेट होते हैं, चाहे वो इंजरी हो या स्क्वाड अपडेट हो, हम वहाँ पे आपको बताते हैं। और दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि इस वीडियो की फैंटेसी टीम हमने दोनों टीम्स के प्लेयर्स के लास्ट मैचेस परफॉर्मेंस, उनके रिकॉर्ड, उनके स्ट्रेंथ, उनके वीक पॉइंट्स पे बनाई हुई है। ये हमारी फाइनल फैंटेसी टीम नहीं होती है। हमारी फाइनल फैंटेसी टीम आपको टॉस के बाद हमारे ऑफिशियल Telegram Channel पर मिल जाएगी, जिसके लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। डेली ऐसी रिपोर्ट्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन दबा लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें। शुक्रिया। दोस्तों अगर आप लोगों ने My11Circle, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में है, उसे ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से ज्वाइन कीजिए। कम कंपटीशन है, सौरभ गांगुली की स्पेशल टीम है और साथ ही फर्स्ट deposit पर ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश भी है। और एक सबसे जरूरी बात, इस खेल में आदत लगना या आर्थिक जोखिम संभव है, इसे जिम्मेदारी से खेलें।